हिंसा का जो दुकाने शिकार हुई हैं उनमें से एक हीरो मूटर का शो रूम और अभी भी आग धधक रही है करीब 30 से 35 वाहन यहां पर थे उस समय सब चीज जो है वो राख बन गई जलकर होस्पिटल का नाम है लखनव सेवा हॉस्पिटल में किस तरीके से तोड़ फोड की गई है इस तरफ भी आग अगर लगती तो कोई बड़ा हाथसा भी हो सकता था इस वक्त ललन टॉप की टीम उतरप्रदेश के बहराई चुजिले में हैं बहराई चुजिले के अंतरगात आती है महसी तहसील और महसी तहसील में आता है महराज गंज महराज गंज वही जगए है जहां पर 13 अक्टूबर यानी रविवार की शाम जो एक जहांकी जा रही थी दुरगा विसरजन के लिए जहांकी गुजर रही थी वहाँ पर ऐसा आरोप है कि पहले उस जहांकी पर पत्रा हुआ इसके बाद वहाँ पर एक व्यक्ती की मौत भी हुई उसे गोली मारी गई और जो उसको गोली मारी गई अब एक घर में खीच कर उसके बाद पबलिक का गुस्सा भढ़का और वहाँ पर मौजूद पुलिस अगले ही दिन यानी 14 अक्टूबर को यानी सोमवार को क्या हुआ सोमवार को उस यवक का पोसमाटम होकर जैसे ही शव उसका उसके गाउं में पहुचा गाउं में शव पहुचने के बाद लोगों ने उग्र हो गई वो भीड और उन्होंने इस महसी तहसील के अलग अलग जो है आक्रोश जताया और तमाम गाडियों को फूख दिया तमाम वाहनों को जला दिया महराज गण्य में जिस जगे हिंसा का जो दुकाने शिकार हुई है उनमें से एक आपको ये दिख रहा है हीरो मूटर का शोरूम इस शोरूम में जो लोग थे जिन्होंने आगजनी की आगजनी में क्या नुकसान हुआ होगा वो हम आपको दिखाते हैं लगभग उस घटना के 24 घंटे बाद यहां पर क्या माहौल है वो हम आपको दिखाते हैं हमारे साथी प्रशांत को बोलूँगा कि साथ में आए और आग यहां पर धदकती हुई दिख रही है अभी भी मै मैं इस कमरे के अंदर जा रहा हूँ इस शोरूम के अंदर जा रहा हूँ हूँ यहां यह शोरूम हुआ करता था और अभी भी आग धदक रही है यह आपको अगर तस्वीरों में यह नजर आ रहा है यह मोटर साइकले हैं जिनको जला दिया गया जब इस शोरूम को आग के ह खड़ी हैं अगर मैं आपको एक्जेक नंबर भी बताऊं यहां पर तीन पाँच तीन आठ दो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सूला सतरह ठारा उनिस बीस वाई सभीस पचिस शभीस करीब 30 से 35 वाहन यहां पर थे उस समय कुछ फाइल्स थी वो भी जला दी गई यहां पर आपको दिख रहा होगा इस समय धूआ उठता आपको नज़रा रहा है यहां कम्प्यूटर सिस्टम रखा था उसको भी आग के हवाले कर दिया गया जब यहां पर आग लगाई गई तो फिर किसी भी चीज को नहीं छोड़ा गया उसके पीछे वाक्शॉप है वह जब राम गोपाल की हत्या हो गई उसके बाद वहां पर पुलिस ने लाठी चार्ज कर दिया उन पर आक्शन लेने के बजाए जो लोग जहांकी में शामिल थे ऐसा आरोप है कि पुलिस ने उन पर ही लाठी चार्ज कर दिया और पुलिस की ओर से कोई आक्शन नहीं था ऐस उन लोगों का आरोप है उसके बाद भीड उग्र हो गई और जिस वज़े से इस तहसील के तमाम गाउं करीब 10-12 गाउं में इस तरह के हिंसा की घटनाएं सामने आएं इस शोरूम का आपने ये तस्वीरे देखी और इसके बाद मैं आपको लिए चलता हूँ यहाँ पर एक ह अब आपको दिखेगा डॉक्टर हाजी एमरजा जर्नल फिजीशन यहाँ पर 24 गंटे उपलब्द तो इस होस्पिटल को भी निशाना बनाया गया ये पहले पर दिर्श दिखाईए इस होस्पिटल में किस तरीके से तोड़ फोड की गई जो गुस्सा था वो इस प्रॉपर्टी पर या वहाँ पर इसके लावा तमाम गाडियों को जला दिया गया उनको आग के हवाले कर दिया गया आप यहाँ पर देखेंगे इस होस्पिटल में कुछ बेड भी पड़े हुए हैं इसके लावा इधर हां लेकिन यहाँ पर अगर मैं दिखाओं आपको इस समय यह इनवर्टर का साउंड भी सुनाई दे रहा होगा बीप जो है यहाँ पर जो टेबल तख्त रखे हुए थे उनको आग के हवाले कर दिया गया मतलब आगे के हिस्से में अगर आप देखें तो ऐसा कोई सामान न और किचन में सिलिंडर भी रखा हुआ है तो अगर आग जो है इस तरफ भी आग अगर लगती तो कोई बड़ा हादसा भी हो सकता था जिस हिसाब से यहाँ पर किचन है और सिलिंडर रखा गया है तोड़कोड के निशान आपको ज्यादा नजर आ रहे हैं इस समय और यह ज जो है परतिकरिया थी किसकी परतिकरिया बता रहे हैं उनका कहना है जिस तरीके से राम गोपाल मुश्रा को हीच कर घर में ले जाकर गोली मारी बड़ी बेरहमी से राम गोपाल की हत्या कर दी गई अब्दुल हमीद के घर में उनके परिवार पर ऐसा आरोप है कि उन्हों इस हत्या को अंजाम दिया, और जिस ब्रूटल तरीके से रामकोपाल को मारा गया, उसका जो है उसकी प्रतिक्रिया अलग अलग गाउं में यहाँ पर देखने को मिली, इस जिले की जो तहसील है, यहाँ की जितने भी गाउं हैं, वहाँ पर लोग सडकों पर उतर आ है, जब रामकुपाल मिश्रा का शव अंतिम संस्कार के लिए जा रहा था तब भी बताया जा रहा है कि करीब 500 से 600 लोग मौजूद थे और वो धीरे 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 बढ़ते हुई यहां पर रमपुरु अचौकी हो या महराज गंज हो या आसपास के कोई भी गाउं हो वहां पर लोग कठा हुए और चुन-चुन कर एक वर्ग विशेश के प्रतिष्ठानों पर को निशाना बनाया गया और उनको आके हवाले कर दिया गया पुलिस जो है सोमवार के दिन पुलिस ने घटना पर काबू करने की कोशिश की लेकिन मामला उनके हाथ से उस वक्त निकल गया उसके आस पडोस के जो जिले हैं वहां से तमाम एडिशनल फोर्स को बुलाया गया और उस फोर्स के आने के बाद चीजे यहां पर फिलहाल सामाने हैं और जो जिस तरीके से प्रदर्शन हो रहे थे कल तक यानी सोमवार तक आज मंगलवार को उस घटना के 24 गंटे बाद यहां प पर करफ्यू जैसे हालात हैं और यहां पर जो है किसी को भी बाहर निकलने नहीं दिया जा रहा है यहां पर प्रशाशनिक अमला यहां पर बहराईच जिले के आला अधिकारी हों या लखनव से आने वाले अधिकारी हों उन सब की गाडिया ही सड़कों पर यहां सिर्फ लोगों ने इस घटना को देखा होकल, क्या हुआ था यहां, अगर वो कुछ बताना चाहें, तो हम लोगों से बात करते हैं. आए आए जरा एक में आजे हम आजे हैं आजे होटल है यह होटल है होटल है है अच्छा प्राइब क्या नाम है आपका सट्राइब कल यहां थे अप अब आप तो गार के अंदर पता चला होगा कुछ हो रहां हु क्या क्या पतार चलना फाथा चलना अप यही अपना तो फैर फिर पलीस रोक रही थी थी तो फ्रोकरी थी हाँ रोक रहे दी विज़तीं तो फिर तो प्रोड़ी देर तक चल Corine सब नो सब्सक्राइब से भाड और व्रोष में रही देख रहे टीवी थी तीर पर दोगों को ऐसा कुछ पता चला हुआ क्या था यहां पर पूर्वे मूर्ति जहां कुछ भवा रहा है आम लोग यहीं बैठे थे सब आपके सामने से निकल के जा रहा होगा जलूस यहीं पर जाता है वह चावराहिब जो आटा वहीं कुछ भवा पता था अच्छा आपको मतलब इसमें दोपक्ष के लोग आपस में लड़ रहे थे तो मतलब दोनों लोग आपस में लड़ रहे थे या जैसे हॉस्पिटल में मरीज रहते हैं यहां पर नहीं खुला रहा है अच्छा पहले आ रहे तो खोले थे अच्छा मतलब यह सील पड़ा है मरीज नहीं आते हैं मरीज कोई नहीं कोई नहीं रहे तो जब आग लगी तब भी शेटर उठा के आग लगा अच्छा और जो आगे हीरो का शोरूम है वो खुला था उस दिन ने उसको भी शेटर उठा के अब जो उन बावा हो है हम लोग अच्छा मतलब इक डर तो बना रहता है कि वीड है उनका कोई तो घर में नहीं पर अपने घर सेटी मियाद दे अच्छा पलालबन की है यब फोग आयो तब भागे है उसी घटना का गुस्सा था यह है उसी घटना का लास वही तिर रखी रह तैसिल तिर लेकर आ रहा है व को हेश घटना हुई थी माहराज गझ में आग जनी की घटना हुई थी परसु की घटना के प्रतिरोध में ऐसा यहां के लोग ग जहुत हैं कि उस action का ये reaction था जो कि यहां पर नजर आया हाला कि जो इस्थानी लोग यहां आसपास रहते हैं उनका कहना है कि वो विबाद जो है घंटे आधे घंटे का ही था उसके बाद पुलिस यहां पहुंच गई थी और भीड को तितर बितर कर दिया था तो हम अलग-अलग spot पे हम आपको अपने तमाम वीडियो में बताते रहेंगे कैमरे के पीछे मेरे साथी पशांत हैं मेरा नाम विकास वर्मा हैं देखते रहिए दीललन टॉप